Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए छह ऐसे स्टॉक्स जिनके ऊपर फरवरी से ही हम निगाहें रख, आपको भी कई बार शेयर कर चुके हैं, रिपीट करेंगे चीज को। छह स्टॉक्स जिनमें इन्वेस्टमेंट का मौका, कोई भी करेक्शन आए, पॉजिटिविटी इतनी स्ट्रांग पॉजिटिविटी है इन शेयर्स में, आपको यकीन नहीं होगा। लेकिन दो साल का होरिजन इसलिए रख रहे हैं क्योंकि दो साल तक इनकी काफी डिमांड रहने वाली है छह ऐसे स्टॉक्स की। और डिमांड है तो प्रॉफिटेबिलिटी है तो रेवेन्यू, सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी, तो शेयर प्राइस जंप करेगा। और अभी के टाइम पे बाकी सेक्टर से पैसा निकल के इन्हीं के ऊपर लग रहा है क्योंकि इस सेक्टर की डिमांड है, इन स्टॉक्स की डिमांड है। इन छह स्टॉक्स को डिटेल में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप बहुत सारी चीजें मिस कर रहे हो, तो इसीलिए जल्दी से जाइए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और technical analysis अगर आपको सीखना है तो आप ज्वाइन कीजिए मेंबरशिप, ज्वाइन बटन पर क्लिक करके, क्योंकि यहाँ पे आपको मिलेगी बेहतरीन इंफॉर्मेशन टेक्निकल की टर्म्स में। और साथ के साथ हमारा ये मानना है कि किसी भी टिप से कुछ नहीं होता, आपकी अपनी एनालिसिस जरूर होनी चाहिए। उसी के लिए हमने ये technical analysis की सीरीज स्टार्ट करके, ताकि आप खुद मार्केट को ऑब्जर्व करके कब एंट्री करनी है, कब एग्जिट करना है, प्रॉफिट बुक या लॉस बुक जो भी आपको करना है, क्या रिस्क मैनेजमेंट होना चाहिए, वो सारी चीज़ें बताई गई है। और साथ के साथ प्रैक्टिस करवाते हैं आपको। बिना प्रैक्टिस के हमें लगता है कि मार्केट में technical analysis सीखना टफ काम है। कोई कह दे कि भैया एक महीना दो महीना में नहीं सीखा जाता, चीज़ें समझनी पड़ती है, लर्निंग चाहिए, प्रैक्टिस इंपॉर्टेंट, आपकी मेहनत इंपॉर्टेंट, इसीलिए उसके ऊपर हमारा ज़्यादा फोकस रहता है प्रैक्टिस के ऊपर। तो ये आप ज्वाइन बटन पर क्लिक कर सकते हो, यहाँ पे सारी डिटेल आपके लिए मौजूद है। अब मैं लेके चलता हूँ आपको शेयर की तरफ। बात करेंगे पहले शेयर जो है हमारे पास सन फार्मा, जिसका नाम है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट शेयर मैं इसको कहूँगा। सन फार्मा को फार्मा इंडस्ट्री का बिल्कुल टॉप का शेयर है। अभी के टाइम पे इन शेयर्स में ये मान के चलिए कि ट्रेंड रिवर्सल चल रहा है। चार पांच साल से ये शेयर्स बिल्कुल खत्म पड़े थे, अब जाके इनमें पूरा का पूरा चेंजेस है। और अब मैं इनमें, क्योंकि मुझे पॉजिटिविटी दिख रही है, और अभी से नहीं, मैं फरवरी एंड से ही इन स्टॉक में पॉजिटिविटी देख रहा हूँ, क्योंकि इस टाइम पे जो डिमांड है वो बहुत ही खतरनाक है डिमांड की वजह से। और इसीलिए मैंने इनको लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से नहीं कहा, इनको कहा खाली दो साल पर्सपेक्टिव से। क्यों? क्योंकि ये डिमांड दो साल जब तक ये चीज़ें चलेंगी, बीमारी चलेंगी, ये डिमांड जो है चलती रहेगी। लेकिन धीरे धीरे जब ये हटेगी तो इनकी डिमांड कम होती रहेगी और जो पैसा बाकी सेक्टर से इधर पंप हो रहा है तो वो भी हटता रहेगा, प्रॉफिट बुकिंग बाद में होगी। इसीलिए दो साल का होरिजन काफ़ी अच्छा मुझे लग रहा है फार्मा सेक्टर के लिए आने वाले टाइम पे। अब आप इसकी सिचुएशन देखिए सन फार्मा की, एक एक करके मैं आपको सारे स्टॉक्स दिखाऊंगा जो छह स्टॉक्स की मैंने बात करी है। ये देखिए पिछले चार पांच साल से किस तरीके से ये बारह सौ रुपए के लेवल से गिर के तीन सौ रुपए के लेवल तक गया था और अब बहुत ही स्ट्रांग पॉजिटिविटी यहाँ पे देखने को मिल रही है।
बड़ी कैंडल, दो छोटी कैंडल। अक्सर मैं जब कहा करता था कि पानी पीने आएगा स्टॉक तो आपको मिलेगा एंट्री का मौका। देखिए ये स्टॉक दो हफ्ते तीन हफ्ते तेजी से भागने के बाद पानी पीने आया और वापस उठना स्टार्ट हो गया। तो आप सोच लीजिए आपके लिए एंट्री का मौका वीकली भी पॉजिटिव हो चुका है। चार सौ तैंतीस आपके लिए स्टॉप लॉस पड़ा है और कभी भी ये शेयर भाग सकता है और ये पाँच सौ बारह का जो लेवल बनाया था इसको पार करने की कोशिश कर सकता है। ध्यान दें, और स्टॉक में वॉल्यूम बिल्टअप बहुत खतरनाक हो रहा है, काफी इंपॉर्टेंट। अब बात आती है, देखिए मार्केट डायनेमिक है, अभी हम जो भी यहाँ पे आपको दिखा रहे हैं कुछ भी हो सकता है क्योंकि फार्मा में बट स्टिल बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी है। ये देखें मार्केट में जब करेक्शन आती है तो सारे सेक्टर्स नीचे जाते हैं। आपने देखा फ्राइडे को जब करेक्शन आई थी तो ये भी काफ़ी नीचे ओपन हुआ था, लेकिन जिस तरीके से रिवर्सल दिखा वो काफ़ी इंपॉर्टेंट, पूरा का पूरा जो है कवर कर लिया। और अभी के टाइम फ्रेम पे जो ये करेक्शन चल रहा है आप देख सकते हो यहाँ पे डेली में इसने पचास का स्लिप किया और अभी पचास का सपोर्ट लेके और फिर से तेजी से भागने की कोशिश कर रहा है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं कहूंगा। अब ये देखिए फिलहाल जो है आवरली में वीकनेस आपको देखने को मिल रही है और मुझे लगता है एंट्री लेने के लिए आवरली का पॉजिटिव होना काफी जरूरी है, तो ध्यान देते रहें। अब सन फार्मा के बाद अगले शेयर की बात करते हैं जिसका नाम है doctor Reddy laboratory. Pharma time पे देखिए अगर आप देखोगे तो बहुत ही जबरदस्त ये शेयर है। अगेन पिछले कुछ टाइम से मार झेल रहा है कि इसकी आप देख सकते हो सेल्स ग्रोथ, प्रॉफिट ग्रोथ, लेकिन अब जो है चीजें चेंज हो रही है। इन स्टॉक्स का ये ये स्टॉक्स आपको ऐसा नहीं दिखेंगे कि इनको बहुत इन्होंने बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस दी होगी, लेकिन ये स्टॉक्स आप पॉजिटिव है मार्केट की वजह से, डिमांड की वजह से। तो फिलहाल अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटीज इन स्टॉक्स में मिलती जा रही है। डॉक्टर रेड्डीज को भी मैं जरा फोकस कर रहा हूँ। एक महीना तेज था अप्रैल वाला और उसके बाद मई का महीना बिल्कुल छोटा मंथली ब्रेकआउट है और मंथली ब्रेकआउट काफ़ी खतरनाक होता है, इसके ऊपर फोकस रखें, कभी भी भाग सकता है। और अभी से नहीं, मैं तो बहुत टाइम से इनके ऊपर जो है फोकस रखे हुआ हूँ। और ये मुझे लगता है कि ये जो लेवल है छः फोर वन टू फाइव के आसपास का, ये बहुत तेज़ी से इसको भगाने वाला है, इसीलिए चीज़ें देखते रहें। अगर आप लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव वाले हो तो आपका स्टॉप लॉस जो है वो छत्तीस सौ के आसपास जा रहा है दो साल पर्सपेक्टिव से अगर आप सोच रहे हो। लेकिन अगर मुझे लगता है कि अगर इसमें करेक्शन आ भी जाए छत्तीस सौ तक का आ भी सकता है, क्योंकि वीकली पे अगर मैं देखूं पहले प्राइस स्लिप हुआ है तो ये करेक्शन छत्तीस सौ का भी आ सकता है। अगर मार्केट डाउन रहे तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट रहने वाला है। यहाँ और ज़्यादा जो है बायर्स एक्टिव हो जाएंगे जब ये शेयर अगर नीचे आएगा गलती से, तो सिचुएशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। डॉक्टर रेड्डी में अभी तीसरे शेयर की तरफ चलेंगे, सिप्ला। देखिए मैं फिर से रिपीट करूंगा, इवन ऐसे मार्केट में जब फार्मा बिल्कुल डाउन था, सिप्ला ने फिर भी पिछले तीन साल का प्रॉफिट ग्रोथ एवरेज देखिए एवरेज दो परसेंट से ऊपर दिया, यानी कि पॉजिटिव दिया है। तो सिप्ला के ऊपर बहुत फोकस रहने वाला है। सिप्ला के ऊपर जरा सिप्ला के चार्ट को देख लेते हैं। और फंडामेंटल्स की अगर बात करें तो आपको, क्योंकि ये सारे स्टॉक जो है पिछले चार साल से दो हज़ार पंद्रह से लेके अब तक गिरे पड़े रहे थे और अब इनमें दिखी है पॉजिटिविटी। और पहली बार ऐसा दिख रहा है कि इन स्टॉक्स में कि ये पॉजिटिव मूव आपको दे रहे हैं। देखिए यहाँ पे बड़ी कैंडल मंथली की, छोटी कैंडल, उसके बाद अब अगले ब्रेकआउट के लिए रेडी हो रहा है। और ऑलरेडी ऑलरेडी मैं इसको कवर कर रहा हूं। देखिए इवन वीकली पे भी बुलिश फोर्सेस एक्टिव हो चुके हैं। देखिए वीकली पे बुलिश फोर्सेस एक्टिव हो चुके हैं। इस स्टॉक में तब से कवर कर रहा हूं। देखिए तीन हफ्ते तेजी से भागा, लेकिन हम इंतजार कर रहे थे ये कभी तो पानी पीने आएगा। पानी पीने आया और यहाँ पे इसको पाँच सौ अस्सी पाँच सौ नब्बे के लेवल पे जब करेक्शन रिजॉल्व होता हुआ दिखा तो भाई धर लिया, पकड़ लिया। और उसके बाद देखिए अगली रैली स्टार्ट, और अभी ये पूरा का पूरा पानी पीने का टाइम। और पिछले वीक में इतनी लंबी लोअर शेडो काफ़ी पॉजिटिविटी दिखा रही है, काफ़ी बुलिश फोर्सेस एक्टिव दिखा रही है। देखिए जरा ये करेक्शन फिलहाल चला है और छह सौ सत्तर के लेवल से ये करेक्ट होकर छह सौ चौदह के लेवल से जरूर गया, लेकिन इस करेक्शन में बहुत लोगों ने फायदा लिया। अब ये सिप्ला की हमने बात करी, बायोकॉन बायोकॉन के शेयर को मैं पर्सनली बहुत कवर कर रहा हूँ क्योंकि मेरे पास खुद की इसकी बताऊं तो होल्डिंग बनी हुई है अच्छी से, और ये शेयर की होल्डिंग जो है टेक्निकल लेवल पे ही मैंने बनाई थी। और अभी भी मैं कहूँगा सिचुएशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस स्टॉक में बाकी फार्मा के कंपैरिजन में, क्योंकि ये रिसर्च वाला शेयर है तो मुझे बहुत ही खतरनाक लगता है ये। देखिए अट्ठारह परसेंट और अट्ठाईस परसेंट की जो है प्रॉफिट ग्रोथ और सेल्स ग्रोथ। तो बायोकॉन के शेयर को अगर मैं देखूं तो भाई कहाँ से, अगर आप पुरानी वीडियोस बायोकॉन की निकाल के देखोगे तो यहाँ पे जो हमने कवरेज, यहाँ पे मैंने पर्सनल कवरेज दी थी, तो ये शेयर दो सौ सत्रह पे कभी नहीं मुझे मेरे लिए खरीदने लायक था। अगर मैं बात करूँ तो इस शेयर में जो पॉजिटिविटी मैंने देखी यहाँ पे, अगर मैं वीकली चार्ट्स पे चलूँ तो जब ये अभी रिसेंटली मार्च के महीने में नीचे गया तो एकदम कोई खरीदारी नहीं, लेकिन जब ये रिजॉल्व हुई ना चीज़ें तो करेक्शन रिजॉल्व होते हुए तब दिखा रहे हैं वाह ये करेक्शन तो खाली ऐसे ही है, ये तो भागेगा। और तो पहला एंट्री देखिए तीन सौ बीस के आसपास जब पूरी रिजॉल्यूशन हो गई थी, उसके बाद सेकंड एंट्री काफ़ी इंपॉर्टेंट थी जब ये नीचे गिरा था यहाँ पे और यहाँ पे पॉजिटिव नहीं थी तीन सौ तीस चालीस के आसपास, और फिर तीन सौ साठ के आसपास और एंट्री, तो यहाँ पे पोजीशन बनाई गई और बहुत ही इंपॉर्टेंट। मुझे लगा ये शेयर जब नीचे गिरा था यहाँ पे एटलीस्ट तीन सौ दस तीन सौ बीस के लेवल तक आ सकता है, इस लेवल के आसपास, उसके बाद फिर भागेगा क्योंकि प्राइस देखिए स्लिप हुआ है, प्राइस देखिए आपका ट्वेंटी एम ए का सपोर्ट ले रहा है, ये सब साफ काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। उसके बाद देखिए तेजी अब अगली रैली के लिए कभी भी भाग सकता है। और सबसे इंपॉर्टेंट ब्रेकआउट का लेवल इसका तीन सौ साठ वाला था क्योंकि ये मंथली ब्रेकआउट बहुत टाइम पुराना ब्रेकआउट था सितंबर वाला, वो इसने इस बार पार किया। और वॉल्यूम्स के साथ, बड़े वॉल्यूम्स के साथ जब ब्रेकआउट पार होता है ना वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, इस चीज़ को ध्यान रखना। देखिए बड़े वॉल्यूम के साथ इस वीक को आप देखोगे तो कैंडल छोटी है लेकिन वॉल्यूम बड़ा है, जरा सोचिए इसका मतलब ब्रेकआउट आने वाला है बड़ा वाला। और उसके अलावा मैं बात करूँ, देखिए अभी फिर से ये रेस्ट पीरियड पे चल रहा है और कभी से फिर से भाग सकता है। इसके अलावा ऑरबिंदो फार्मा की मैं बात करूंगा। ऑरबिंदो फार्मा अगेन फार्मा का एक चैंपियन शेयर है जिसने पॉजिटिव प्रॉफिट ग्रोथ दिखाया है, पॉजिटिव सेल्स ग्रोथ दिखाई है पिछले कुछ टाइम में ऐसी गिरावट के बाद भी। इस शेयर में भी मैं बहुत टाइम से जो है बुलिश हूँ। इस शेयर में मैं बुलिश क्यों हूँ वो भी मैं आपको बता दूंगा, क्योंकि जब भी मैं शेयर को बाय करता हूँ, सेल करता हूँ तो टेक्निकल बेसिस पे, अगर मंथली बेसिस पे देखा जाए तो इस शेयर देखिए धीरे धीरे पीक पे पहुंच रहा है और इस लेवल को आसानी से पार कर लेगा जहां तक हमें उम्मीद है। देखिए जरा वीकली चार्ट को अगर देखूँ तो वीकली चार्ट में जब से ये शेयर भागा तीन सौ के लेवल से छह सौ के लेवल तक, तब तक ऐसा लग रहा था कि कभी भी ये डाउन आ सकता है, बट पॉजिटिविटी जरूर थी। लेकिन देखिए भागा मार्च के बाद ही इन लेवल्स में मौका मिला था। सबसे इंपॉर्टेंट जब ये लेवल ब्रेक हुए थे छह सौ पैंतीस, छह सौ चौदह से लेकर छह सौ पैंतीस के लेवल ब्रेक हुए थे, तब जाके बहुत ही सॉलिड यहाँ पे नए डिफरेंट काइंड ऑफ बायर्स का जो है एंट्री हुआ। यहाँ पे जो सोचते हैं कि हाँ भाई एटलीस्ट पॉजिटिविटी आए, कंफर्मेशन आए, हमारे प्रॉफिट थोड़ा कम हो, लेकिन हम शेयर को तभी खरीदेंगे जब ये फुल फोर्स में एक्टिव हो जाएगा। फुल फोर्स में एक्टिव हुआ। अभी देखिए ये जो करेक्ट पानी पीने का टाइम आया और उसके बाद कैसा ये शेयर भागा है। और आपको यकीन दिलाता हूँ, देखिए इसके अलावा एक और शेयर है कैडिला हेल्थ केयर, फिर मैं आपको एक डाटा दिखाऊंगा काफी इंपॉर्टेंट वाला, उसको ध्यान देना। कैडिला हेल्थ केयर की बात करूं मैं, ये भी काफी इंपॉर्टेंट, इसमें अभी की अपॉर्चुनिटी बहुत ही बढ़िया ब्रेकआउट का है। बहुत सारे व्यूअर्स में से जब फार्मा शेयर के बारे में पूछते हैं तो मैं कंप्लीटली क्लियरली उनको टेक्निकल बेसिस पे, जब ये कैडिला हेल्थ केयर करेक्शन में था, इसका करेक्शन रिजॉल्व हो रहा था धीरे धीरे, तो लोग, मैं यहाँ पे तीन सौ चालीस तीन सौ पैंतालीस का एंट्री पॉइंट खुद यहाँ पे देख रहा था और स्टॉप लॉस मेरे पास तीन सौ अठारह का था। देखिए बहुत सारे लोगों ने अगर कमेंट्स देखे होंगे कि क्योंकि मैंने रिप्लाई किया है कि कई लोग कह रहे थे करेक्शन कब आएगा, कंसोलिडेशन कब आएगा, कब खत्म होगा करेक्शन, ये चीज़। अब मैं आपको एक इंपॉर्टेंट वीडियो दिखाने जा रहा हूँ। ये वीडियो दस मई का है। मैंने इन सारे स्टॉक्स के बारे में वहाँ पर भी कवर किया, चाहे सन फार्मा हो, चाहे डॉक्टर रेड्डी हो, चाहे सिप्ला हो, बायोकॉन हो, ऑरबिंदो फार्मा, कैडिला। अगर आपको यकीन नहीं होता, इस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में देता हूं, तो आप इसको जरूर देखिए एक बार, क्योंकि इसमें टेक्निकल पर्सपेक्टिव से एक एक शेयर के बारे में आपको बताया गया है सन फार्मा से रिलेटेड। सन फार्मा, और जब ये वीडियो स्टार्ट किया गया था सन फार्मा का शेयर था चार सौ चौंसठ और आपको क्लियर कट इंडिकेशन दी गई थी कि भैया ये बड़ा ब्रेकआउट होने वाला है चार सौ चौंसठ, और आज की डेट में सन फार्मा पाँच सौ पंद्रह के हाई को टच कर चुका है। और ये डॉक्टर रेड्डी के बारे में बात किया गया था तब ये thirty eight hundred thirty nine hundred के लेवल पे था, काफ़ी इंपॉर्टेंट पोजीशन दिखा रहा था। उसके अलावा देखिए डॉक्टर रेड्डी के बाद अगर मैं बात करूँ सिप्ला की बात की गई थी तब सिप्ला पाँच सौ नब्बे पे था। तो ये टेक्निकल लेवल पे एक एक शेयर को एनालाइज करके आपको दिखाया गया था ताकि आप इसमें पूरा फायदा ले पाए। सिप्ला के बाद अगर मैं बात करूं, यहाँ पे एक एक शेयर की बात की गई थी, बायोकॉन के शेयर की बात की गई थी कि ये बड़े ब्रेकआउट के लिए रेडी हो रहा है, तब ये तीन सौ साठ के प्राइस पे था। ये दस मई का वीडियो है, आप रिपीट करना इसको डिस्क्रिप्शन में जाके जरूर देखना। अगर आपको टेक्निकल एनालिसिस पे यकीन नहीं होता, टोरेंट फार्मा को देखिए तभी चौबीस सौ पे था, तब इसकी बात की गई थी। और उसके अलावा देखिए मैं एक एक शेयर को अभी ये वीडियो इसीलिए आपको लास्ट में दिखा रहा हूँ ताकि देखिए ऑरबिंदो फार्मा बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल पे था और छह सौ पचास के लेवल पे था, आज सौ रुपया ऊपर है, तब इसकी बात की गई थी। और उसके अलावा अभी देखिए सारे शेयर्स की, कैडिला हेल्थ केयर तब तीन सौ बीस पे था, तब इसकी बात की गई थी। उसके अलावा अगर मैं बात करूं ल्यूपिन की बात की गई थी तब ये आठ सौ सत्तर पे था। और ल्यूपिन के अलावा अगर मैं बात करूं यहाँ पे ग्लैनमार्क फार्मा की बात की गई थी तब ये तीन सौ ऑलमोस्ट तीन सौ तीस के लेवल पे था। तो ये मैं आपको अभी इसलिए वीडियो दिखा रहा हूं, अगर आपको टेक्निकल एनालिसिस पे विश्वास नहीं होता तो आप इस वीडियो को देख सकते हो, और अगर विश्वास हो जाता है इस वीडियो को देखने के बाद तो आप टेक्निकल एनालिसिस की सीरीज जरूर ज्वाइन करें, क्योंकि इसका मतलब आप सीखना चाहते हो टेक्निकल एनालिसिस को, क्योंकि टेक्निकल एनालिसिस एंट्री एग्जिट के लिए काफी इंपॉर्टेंट होता है और काफी मेन चीज होती है। वाइंड अप करता हूं यहाँ पे वीडियो को, उम्मीद करता हूं आपको समझ में जरूर आएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिए और चैनल अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और technical analysis series join करने के लिए आपको बस ज्वाइन बटन पर क्लिक करना है। Thank you, thank you for watching the video.